नमस्कार किसान भाइयों, एवोकाडो की खेती कैसे करें वीडियो के पार्ट 2 में हम देखेंगे कि एवोकाडो के बीज को बोने का सही तरीका क्या है और बीज से पौधा लेने की अमेरिकन टेक्निक व पौधा उगने के बाद ट्रांसप्लांट और इसकी ग्राफ्टिंग की उचित विधि। अगर आपने इसका पार्ट 1 नहीं देखा है तो वीडियो के खत्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक करके पार्ट 1 देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, बिना समय नष्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
किसान भाइयों, सबसे पहले देखते हैं कि एवोकाडो के बीज को बोने का सही तरीका क्या है। सबसे पहले मिट्टी, कोकोपीट और खाद को मिलाकर पॉटिंग मिक्स तैयार करें और इसे ग्रो बैग्स में भरें। ग्रो बैग्स ना होने पर आप पुराने प्लास्टिक के डिब्बे आदि भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिट्टी में आपको बीज को ऐसे रखना है कि यह आधा मिट्टी में दबा हो और आधा मिट्टी से बाहर। अगर आप पूरे बीज को मिट्टी में दबा देंगे तो यह खराब हो जाएगा। जहां भी आप इस बीज को बो रहे हैं वहां के इलाके का तापमान 25 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और हवा भी अच्छी होनी चाहिए। बीज लगाने के बाद हफ्ते में 2 बार पानी दें, लेकिन अगर आपने बीज सर्दियों में लगाया है तो हफ्ते में सिर्फ एक ही बार पानी दें। पानी देते वक्त ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा पानी आप ना भर दें। पानी सिर्फ उतना होना चाहिए जितना कि मिट्टी को नमी रख सके। लगभग 20 दिन के बाद आप इसमें फिर से वर्मी कंपोस्ट मिला सकते हैं। एवोकाडो के बीज को अंकुरित होने में थोड़ा समय लग सकता है, इसलिए धैर्य रखें और इसकी देखभाल करें। किसान भाइयों, अब देखते हैं बीज से पौधा लेने की अमेरिकन टेक्निक क्या है। आपका पौधा जब बढ़ने लगे और लगभग 15 सेंटीमीटर हो जाए तो आपको इसे ट्रांसप्लांट करना होगा। इसे आप वहां ट्रांसप्लांट करें जहां आपको पेड़ बड़ा करना है। अगर आप चाहें तो इसे काट कर 10 सेंटीमीटर कर सकते हैं, क्योंकि इससे यह और तेजी से बढ़ेगा। किसान भाइयों, अब जानते हैं कि एवोकाडो के पौधे की ग्राफ्टिंग विधि क्या है। ग्राफ्टिंग एक बागबानी की तकनीक है जिसमें दो पौधों के टिश्यू को साथ में जोड़ा जाता है ताकि दोनों का विकास अच्छा हो सके। आप एवोकाडो में ट्रांसप्लांटिंग के लगभग 3 महीने बाद ग्राफ्टिंग की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। आपको मदर प्लांट से ऐसी शाखा लेनी है जिसमें स्प्राउटिंग हो रही हो और इसे नए सेपलिंग पौधे के साथ ग्राफ्ट करना है। सबसे पहले आपको जिस शाखा में ग्राफ्ट करना है और स्पेलिंग की जिस शाखा में ग्राफ्ट करना है उसे एक तिरछा कट लगाएं। अब दोनों को टेप से बांध दें और लगभग 1 महीने बाद आप देखेंगे कि ग्राफ्ट की हुई शाखा से भी नए पत्ते निकलने लगे। इसका मतलब होता है कि आपकी ग्राफ्टिंग सफल रही और अब आप टेप को खोल सकते हैं। 2 साल तक आपको एवोकाडो के पेड़ की देखभाल करनी है। 2 साल बाद जब यह फल देना शुरू करता है तो आपको हार्वेस्टिंग समय का ध्यान रखना है। एवोकाडो के फलों को हल्का सा कच्चा तोड़ने पर ही ये सही रहते हैं। जब फलों का रंग पर्पल होने लगे तो आपको इन्हें तोड़ लेना चाहिए।
एवोकाडो के बारे में एक खास बात यह है कि इसमें पेसिंग नामक एक फंजीसाइडल टॉक्सिन होता है जो किसी भी तरह के पेस्ट और पक्षियों को इससे दूर रखता है। इससे आपको इस पर किसी भी तरह का रसायन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमारे किसान भाइयों को मेरी यह सलाह है कि शुरुआत में 8-10 पेड़ों से इस फल की खेती की शुरुआत करें। एक एक करके लगाने से किसान भाइयों पर भार भी नहीं बढ़ेगा और अपनी फसल के साथ साथ वह कुछ सालों में इन पेड़ों से भी आमदनी लेने लगेंगे। किसान भाइयों, भारत में एवोकाडो की पैदावार ज़्यादा नहीं होती है। इसकी दक्षिण भारत के कुछ ही क्षेत्रों में व्यावसायिक रूप से पैदावार की जाती है। जिन क्षेत्रों में इस फल की खेती ज़्यादा होती है उनमें तमिलनाडु के पहाड़ी ढलानों, महाराष्ट्र में कूर्ग, केरल और कर्नाटक के सीमित क्षेत्र शामिल है। उत्तर भारत में केवल एक राज्य जो सफलतापूर्वक एवोकाडो की खेती कर रहा है वह पूर्वी हिमालय का राज्य सिक्किम है, जहां 800 से 1600 मीटर के बीच की ऊंचाई पर इसकी खेती करते हैं। तो किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से हमने बताया कि एवोकाडो के बीज के बोने का सही तरीका, बीज से पौधा लेने की अमेरिकन टेक्निक और पौधे का ट्रांसप्लांट और इसकी ड्राफ्टिंग की उचित विधि। यहीं पर एवोकाडो की खेती कैसे करें पार्ट 2 वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि पार्ट 1 और पार्ट 2 देखने के बाद आपको एवोकाडो की खेती कैसे करें इसकी संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। एवोकाडो के पौधे कहां से लें और इसकी नर्सरी कहां कहां पर है, इसके लिए इसका पार्ट 3 जल्द ही आने वाला है। हमने इसके पार्ट 3 की रिसर्च अभी से शुरू कर दी है। जैसे ही हमारी रिसर्च पूरी होती है हम इसका पार्ट 3 लेकर आएंगे। किसान भाइयों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। अगर इस वीडियो से जुड़े हुए आपके मन में कुछ सवाल है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। धन्यवाद किसान भाइयों।